मैं तेज चल सकता हूँ, वह तेज दौड़ सकता है, मोहन कार चला सकता है, वह कंप्यूटर चला सकता है, वह तेज दौड़ सकता था, वह कार चला सकता था, मैं उसकी मदद कर सकता हूँ, मैं तुम्हारी मदद कर सकता था, वे वहाँ जा सकते थे। जी हाँ दोस्तों, आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं इसी प्रकार के सेंटेंस की। Hello guys, I am Ishwar and आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल English Talk पर। दोस्तों शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। आज हम बात करने वाले हैं कैन और could के बारे में। कैन और could दो मॉडल वर्ब हैं, इनके कई प्रकार के प्रयोग हैं, बट आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं इनके कुछ एक विशेष प्रकार के प्रयोग के बारे में, जिसमें हम बात करेंगे कैन का प्रयोग हम करते हैं प्रेजेंट एबिलिटी के बारे में। प्रेजेंट का अर्थ आप जानते हैं वर्तमान होता है और एबिलिटी का अर्थ होता है योग्यता, यानी वर्तमान समय में जब कोई व्यक्ति की हम योग्यता को बताना चाहते हैं तो उसके लिए फिर हम कैन का प्रयोग करते हैं। या पावर, पावर यानी जानते हैं शक्ति, ताकत, वर्तमान समय की शक्ति बताना चाहते हैं। और कैपेसिटी यानी होता है क्षमता, यानी वर्तमान समय की क्षमता बताना चाहते हैं, वर्तमान समय की पावर बताना चाहते हैं, वर्तमान समय की एबिलिटी बताना चाहते हैं तो कैन का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर कैन और could में बस एक छोटा सा अंतर है कि could का प्रयोग जो किया जाएगा वो पास्ट टाइम की एबिलिटी के लिए, यानी पास्ट टाइम की योग्यता बताने के लिए, पास्ट टाइम की शक्ति बताने के लिए और पास्ट टाइम की क्षमता बताने के लिए प्रयोग किया जाता है। कैन और could चूंकि दोनों मॉडल वर्ब हैं इसलिए दोनों में एक चीज कॉमन है, कैन और could के साथ हमेशा ही मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे, एक चीज ध्यान रखना है। दूसरा, कैन और could चूंकि दोनों मॉडल वर्ब हैं और मॉडल वर्ब की एक खासियत होती है, इनमें कोई सिंगुलर नंबर या प्लूरल नंबर नहीं होता है। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप कैन लिखा हुआ है, बट आप कैन के प्लेस पर यहाँ पर we, you, they, he, she या कोई भी सिंगुलर या प्लूरल नाउन का प्रयोग करके भी बात को कह सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसके रूल के अकॉर्डिंग कैन का प्रयोग, जैसे हमने बात की कि प्रेजेंट एबिलिटी यानी वर्तमान समय की योग्यता, शक्ति, क्षमता बताने के लिए करते हैं। तो अगर मान लीजिए आपको कहना है कि मैं तेज दौड़ सकता हूं, तो ये क्या है, वर्तमान समय की ताकत, वर्तमान समय की क्षमता, वर्तमान समय की हम एबिलिटी की बात कर रहे हैं, एक पावर और कैपेसिटी की बात कर रहे हैं। तो मैं कहूंगा मैं तेज दौड़ सकता हूं, तो यहां पर हम कहेंगे I can, दौड़ने को आप जानते हैं रन बोलते हैं, और तेज के लिए हम यूज करेंगे फास्ट, तो हमें कहना होगा I can run fast, मैं तेज दौड़ सकता हूं। अब अगर मान लीजिए कि यही बात कहनी होती कि हम तेज दौड़ सकते हैं, तो आपको यहां पर सिर्फ आई के प्लेस पर बी का यूज करना है और हम कह सकते हैं वी can run fast. तुम तेज दौड़ सकते हो तो यू can run fast. वे तेज दौड़ सकते हैं, दे can run fast. वह तेज दौड़ सकता है, ही can run fast. वह तेज दौड़ सकती है, she can run fast. लड़के तेज दौड़ सकते हैं, बॉयज can run fast. यानी यहाँ पर हम कैन का प्रयोग जो है I, we, you, they, he, she सभी के साथ कर सकते हैं, किसी नाम के साथ भी प्रयोग कर सकते हैं।
Next, I can drive the car, यानी मैं कार चला सकता हूं, ये वर्तमान समय की योग्यता है मेरी, तो मैं कहूंगा I can drive the car. मैं अंग्रेजी बोल सकता हूं, I can speak English. मैं अच्छा तैर सकता हूं, I can swim well. मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूं, I can help you. यानी आप देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर हम कैन के साथ में मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करना है और जो भी हमारी क्षमताएं हैं, जो भी हमारी शक्तियां हैं, जो हमारी योग्यताएं हैं वर्तमान समय की, उनको बताने के लिए हमें कैन का प्रयोग करना है। इन्हीं सेंटेंस को हम पास्ट टेंस के लिए भी यूज कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कि यही क्षमता हमें पास्ट टाइम के लिए बतानी है, जैसे हमें कहना है कि मैं तेज दौड़ सकता था, तो यहाँ पर हमें बस कैन के प्लेस पर जो है कुड को अप्लाई करना है। यानी कि अगर कहना है कि मैं तेज दौड़ सकता हूं तो आप कहेंगे I can run fast, और मैं तेज दौड़ सकता था I could run fast. मैं कार चला सकता हूं, I can drive the car, और मैं कार चला सकता था, I could drive the car. I could speak English past tense, I could swim well, I could help you. यानी कैन का प्रयोग प्रेजेंट के लिए और कुड का प्रयोग पास्ट के लिए कर रहे हैं। कुछ और सेंटेंस लेते हैं दोस्तों। जैसे अगर हमें पास्ट टाइम की अगर अपनी क्षमता योग्यता के बारे में बताना है, हमें कहना है कि हम ये मैच जीत सकते थे, तो हम कहेंगे we could win the match. हम ये मैच जीत सकते हैं, we can win the match present. हम ये मैच जीत सकते थे, we could win the match. वे नदी पार कर सकते थे, they could cross the river past में। वे नदी पार कर सकते हैं, they can cross the river. वह खाना बना सकती थी, she could cook food. वह खाना बना सकती है, she can cook food. वे ये टेस्ट पास कर सकते थे, they could pass this test. वे ये टेस्ट पास कर सकते हैं, तो क्या यूज करेंगे, can. They can pass this test. वह हिंदी और अंग्रेजी बोल सकता था, he could speak Hindi and English. और प्रेजेंट में रहेंगे तो कुड के प्लेस पर हमें जो है कैन का प्रयोग करना है। तो दोस्तों ये था कैन और कुड का प्रयोग, बड़ा आसान है। प्रेजेंट टाइम के लिए कैन का यूज करिए, पास्ट टाइम के लिए कुड का प्रयोग करिए। तो दोस्तों जल्दी से कमेंट में अपनी अपनी दो दो एबिलिटीज प्रेजेंट और पास्ट में लिख दीजिए कि वर्तमान में आप में क्या-क्या काम करने की क्षमता है और आपसे कुछ समय पहले क्या काम करने की क्षमता थी। तो दोस्तों आपको ये क्लास कैसी लगी, कृपया लाइक करें, शेयर करें और चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो दोस्तों तो बिल्कुल भूलें नहीं, कृपया जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you very much.